आज पानी का विशे है, पानी बहुत कीमती है हम सब कीटी बन के लिए, और जब तक हम में जागरती नहीं आएगी, ठूटी खुली है, हम बुरुस कर रहे हैं, चलता रहे हैं, क्या उसको हम बंद नहीं का सकते हैं, जब बुरुस हो जाए, जब मुझको साप करना उपकर बिजली का बिल देना ना पानी का बिल देना, तो इसलिए पानी को जितना हम उसका सदिप्योग करेंगे, उतना ही मैं समझता हूँ, और आज मोझी जी ने पांच लाग क्रोड की जलजीवन विशन है, हर गाहों को पीने का पानी देना है, हर गाहों में नल होना चाहिए, यह तब ही होगा जहे हम सामुएक रूप से अपना उस्तरदाइश्क शंदेगे, सा treatments करेंगे, हमने कुछ नहीं करना ह蒲ाग कुछ कुछ नहीं करना है, सओच भी ठीक नहीं हो सकता है, सरकार कानून बनाती है नियम बनाती है नीतिया बनाती है उनको एक्जिगूट करती है यह करना तो हम सब नहीं है तो आज का जो विशेर जल्स सरक्षन का उसकार तालाब खूद रही है अब गाहों का पानी कहां जाए गालिया सरकारों को देंगे सरपंचों को देंगे मलेंपी को देंगे कभी यह सोचा है कि जोड जिनमें गाहों का पानी जाता था जोड कहां चले गए तो इसलिए सारे विशेर तो आज मैं इतना कहना चाहता हूं जब तक हम लोग इस बात को नहीं फैलाएंगे पानी का सलीप योग कीजिए खाली हमने अपनी जिंदगी पूरी करके जाना आगरों के नहीं सोचना तो इस सोच नहीं रहनी चाहिए आने वाली पीडियों का भ़़ा उसी में है कि हम अगर आने वाली पीडियों की भी सोचे कि उनके लिए कुछ छोड के जाना है नहीं जाना है अब मुझे यकीन है कि हम सब लोग क्योंकि सिर्फ सोच बदलनी रहो कुछ नहीं करना है जितनी जरूर से उतना उप्योग करना है यह नहीं कि दो दो घंटे बानी से भैस को ना वाना है गाड़ी को साप करते रहे ना दो दो घंटे गाड़ी पर गीरा खप्रा भी लग सकता है घर में पोछा भी लग सकता है तो जल को बचाना जल का सदित्योक करना तबी यह घर-घर में जो मोदी जी की करपना जो पानी पोचा रहे हैं सारे पूरे देश के गरों में तो अब तक चला गया है खनेशन कि इन नलों में पानी जबी जाया है जब पानी बचाएंगे हम तो इसलिए आउ मिलकर हम जल सरक्षाथ पर एक अवेनस करें यह ऐसे इश्यूज है जो देश के लिए बहुत दिरूली है और मुझे उम्हें यकीन है कि हम पानी के